आज की हेटिंग जालों Memorandum Balance Sheet इसमें लिखो Sometimes Question Does not provide The Balance Sheet Sometimes Question does not provide The Balance Sheet Of the Business Comma Rather it gives Rather it gives Some relevant information Rather it gives Some relevant information In paragraphic form Rather it gives some relevant information in paragraphic form Full stop In such questions In such questions In such questions We have to prepare In such questions We have to prepare The Balance Sheet By ourselves We have to prepare The Balance Sheet By ourselves And rest All the steps And rest All the steps And concepts Are 100% same As discussed In such questions In such questions How much When you have to hear And what you have to hear In such a question Is always And then In such a question So You have to purchase बहुत सारे assets लिखे होते थे इधर आपकी बहुत सारी liabilities लिखे होती थी और मैं बोलता था कि बच्चो पहला step यह step 1 यह है बताओ क्या है step 1 कि balance sheet को खाली कर रही हां से हमको एक आइटम को खाली करना होता था अब जो वो question होता है वोड़ा सा मुश्किल करता है हमारे लिए अब question जो है वो क्या करेगा वो आपको tabular format में balance sheet बनी बनाए नहीं देगा नहीं तो balance sheet बनी बनाए देगा तो फिर तो आपको पते यह क्या करना है अब question क्या करता है आपको paragraph form में information को लिखके देगा ऐसे लिख देगा for example कि X की capital है 10,000, Y की capital है 20,000, creditors है 5,000, building है 25,000, furniture है 6,000, etc. ऐसे देदेगा तो इससे कोई concept तो change होगा नहीं chapter का कोई बाते तो change होगी नहीं chapter की बस हमको क्या करना रहेगा इन बातों को ऐसे paragraph form में जो दे रखे इनको हमको पढ़ना पढ़ेगा और पढ़कर अपनी balance sheet एक खुद से बनानी पढ़ेगी माल लेते हैं उसने बोला X capital 5,000, तो यहां लिख लो फिर उसने बोला Y capital 6,000, तो यहां लिख लो उसने बोला building 25,000, तो यहां लिख लो उसने बोला building furniture 6,000, तो यहां लिख लो उसने बोला creditors 10,000, तो यहां लिख लो मतलब question आपको balance sheet बनी बनाई नहीं देगा, आपको question क्या देगा, balance sheet की ही information को paragraphic form में ऐसे लिख के देगा, समझा रहें न क्या बोल रहों, तो हमको वो paragraph को क्या करना है, कुछ भी इसमें दिटकत क्या है, paragraph पढ़ना है, जो जो information दे रखी है, उसको देखने के बाद, अपनी balance sheet खुद से बना देनी है, और जब एक बाद balance sheet बनके तयार हो गई, उसके बाद सारे steps और सारे concepts सेल है, जो आपने already पढ़ लिए, मतलब आपको वैसे ही realization account दमाना पड़ेगा, वैसे ही capital account बनाना पड़ेगा, वैसे ही cash account बनाना पड़ेगा, और question खतम हो जाएगा, ठीक है, पहले समझा आगया, sir, sir, हम लोग से क्या प्रियों कि जो भी balance sheet को ऐसे दिया उसको हम डारेक्ली नहीं कर सकते हैं, नहीं, डारेक्ली नहीं कर सकते, हमको पहले अपनी balance sheet को बनाना पड़ता है, दिखाना होता है, और हम जो balance sheet खुद बनाते हैं, उसका नाम होता है memorandum balance sheet, क्योंकि ये balance sheet हमने बनाई तो इसका नाम होता है memorandum balance sheet, तो हम डारेक्ली नहीं कर सकते हैं, हमको नहीं पहले balance sheet बना के दिखानी पड़ती है, चलो तो अब पहले इतना समझाया बिना बाते करें पहले मैंने जो बात बोली होती है रोजी अच्छा अब जब हम ये balance sheet बनाते हैं तो question 8 figure कभी-कभी missing छोड़ देता है तो या तो 8 figure balance इधर की तरफ missing छोड़ देता है बैलन शीट में question वाला 99% इधर ही मिलेगा आपको missing या फिर कभी 1% chance हो तो इधर भी हो सकता है मतलब missing का मतलब सब क्या missing कैसे missing missing का मतलब ये कि मानलो ये 16,000 ये 15,000 ये information मानलो question में दे रखिए अब आप जब इस information को put करोगे तो liability का total तो 40 बना रहा होगा और asset का total 30 बना रहा होगा तो आप ऐसी balance sheet थोड़ी ना बना के सवाल solve कर सकते हो कि चल अब मैं शुरू कर देता हूँ आपको balance sheet tally भी तो करनी पड़ेगी ना बच्चो तो कभी कभी information ऐसी होती है कि आपको liabilities जो है वो इतनी दे रखिये होंगी और asset आपको इतनी दे रखिये होंगे तो ये तो गलत balance sheet है ना ये तो tally नहीं हो रही तो इधर एक balancing figure बचना शुरू हो जाता है से 10,000 रुपे त तो उसको क्या लिखना है वो हमको सीखना है और अगर अगर इधर बचेगा तो उसको क्या लिखना है वो हमको सीखना है रूँपे हिंगे पहले समय जा घया अभी तक की कानी क्लियर होगी ठीक है तो next point लिखख आप पहला point लिखे निया Это इसके बाद second point a balancing figure comes on asset site sometimes a balancing figure comes on asset site comma and it is to be named as and it is to be named as उस balancing figure को हम नाम देते हैं named as sundry assets तो इस पे star लगा लगा and it is to be named as sundry assets और bracket में लिकले ना if balancing figure if balancing figure comes on liability site if balancing figure comes on liability site हाला कि इसके chances बहुत ना के बराबर हैं ऐसा 99% नहीं होता 99% आपका asset site पर ही बचेगा balancing figure पर फिर भी 1% हम chance क्यों नहीं बाइचांस बची गया तो तो एक balancing figure comes on liability site comma then it is named as बताओ क्या पी एनल अकाउंट यानि हमारी भाषा में चॉकलेट ठीक है तो अब आप फटाफट बुप में आओ page 7.67 question number 45 करेंगे रचे ठीक है तो देखो पहले मेरे साथ साथ दीरे दीरे पंड़ना फिर बाद में आप से discuss करेंगे सब AMB dissolve their partnership their position as on 31st March 2019 was अब देखो इसमें आपको balance sheet कहीं दिख रही है कुछ न में नहीं दिख रही है लेकिन question आपको information दे रहे A capital 25,000 B capital 15,000 sundry creditor B Cesar cash in hand and bank 750 the balance of A's loan account to the firm stood at 10,000 A ने कोई loan भी दे रखा है firm को 10,000 का the realization expenses amounted to 350 stock realized B Cesar debtor 25,000 कह रहा है realization के खर्चे हो गए 350 stock बेचा 20,000 का debtor बेचे 25,000 के B took a machine at agreed evaluation of 7,500 B ने machine take over कर ली 7,500 की other fixed assets realized B Cesar दूसरे fixed assets 20,000 के बेचे you are required to close the books तो मैंना question जरा सही होता है छोटा सही होता है लेकिन balance sheet नहीं दी बस question नहीं ठीक है पहले question सो मैं जा गए छोटा सही होता चरण तो हमको पहले question के अंदर अपनी balance sheet बनानी पड़ेगी बच्चो तो इसका नाम है memorandum balance sheet तो आप भी मोरे साथ पहला ढाचा बनाए और इस balance sheet का नाम है memorandum balance sheet liabilities liabilities or assets yes अब जो जो information दे रखी है वो वो लिखनी है तो एक तो उसमें दे रखा है US capital 25,000 तो कहां लिखोगे आप liabilities भे लिख लोगे तो एस capital 25,000 दूसरा उसमें दे रखा है 20 capital तो बीज capital 15,000 तीसरा उसमें दे रखा है summary creditors तो वो भी इधर ही लिखनोगे summary creditors मतलब आप कुछ नया नहीं सीख रहे हो आप balance sheet बना रहे हो information को देखते फिर उसके बाद दे रखा है cash in hand and bank तो cash in hand and bank को तो आप assets में लिख लोगे है cash in hand and bank 750 और उसने नीचे लाइन दे रखी है कि balance of age loan to the firm stood at 10,000 एका loan भी है 10,000 का तो आप उसको इधर भी लिख लोगे liabilities में age loan account 10,000 तो उसने हमको यह information दे रखी गए ठीक है इतना clear हो गया पहले हाँ तक किसी को doubt अब उसकी information के मताबिक अगर चलू तो balance sheet फिलाल टैली नहीं होगी तो इधर का total आएगा सत्तर हजार रुपी liabilities का total आएगा 70,000 तो उसकी information के मताबिक balance sheet टैली नहीं होगी तो जैसा कि मैंने आपको का था कि 99,000 प्रतीशक chance होते कि balance इधर ही बचेगा आपको तो कितना balance बच गया 69,250 सबको समझा रहा है बच्चों कोई दिक्कत परिशानी नहीं लग रही तो इसको क्या नाम देंगे हैं sundry assets तो इसको नाम देंगे हम sundry assets इसका meaning भी समझ लो रखने से पहले तो इसका meaning ये है कि भई मुझे नहीं पता कि इनके अंदर क्या-क्या है हो सकता है इसके अंदर कोई machine हो 10,000 की हो सकता है इसके अंदर कोई furniture हो 20,000 का क्या पता है इसके अंदर कोई stock हो 2,000 का क्या पता इसके अंदर कोई डेटर हो 6,000 का, क्या पता इसके अंदर कुछ और, etc. कुछ भी हो, तो मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या है, तो मैंने सब को मिला-जुला के एक नाम दे दिया, संद्री एसेट्स, ठीक है जी, पहले हाँ तक क्लियर हो गया? अगर अगर लोन दिया है, तो इसका मतलब फर्म ने अगर लोन लिया है, तो फर्म ने अगर किसी से पैसा लिया, तो फर्म के लिए वो क्या है? लाइबिल्टी है ना, तो ए ने फर्म को पैसा दिया, तो इसका मतलब फर्म में लोन लिया, तो आपको फर्म की बैलंस शीट बनानी है, इसलिए फर्म की बैलंस शीट में ये लाइबिल्टी में लिखा, अगर उल्टा लिखा होता, कोश्चन में लिखा होता, ए हैस टेकन एननाλλों फ्रum फॉर्म तो मैंसे इत्मी लिखता, तो कुष्चन में पढ़ना पढ़ेगा। यहां टानी क्लियर होगी। अब बच्चो आपको ऐसा समझना है, कि this is your question है, आपको ऐसा समझना है ही बैलन शीट कोष्चन वाले में दे रखी है और अब आपका कुश्चन अगले पेसे शुरू हो रहा है पहले समझ आगे हैं आपका चलो तो तीन धाचे कौन-कौन से बनाएंगे हम बलकी इसमें तो चार बनेंगे चार धाचे बनाओ बच्चो तो चार धाचे बनाओ बच्चो र्येलाईजेशन अकाउंट धाचा में वन पार्ट्नर क्यापितल अकाउंक धाचा नंबर टू बताओ धाचा में नमर थ्री क्या धाचा नंबर थ्री क्या A's loan account पार्ट्नर का लोन अकाउंट और धाचा नमबर चार क्या क्या शका हूँ शोले फिटा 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 बनाओ धाचा ठीक तो चार्ड नहां चे बनाएंगे रियलाईजेशन अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, एज लोन अकाउंट और कैश अकाउंट चीक है तो अब कॉंसेप्ट वैसे खतम बात खतम अब तो बस आपको यह समझना है कि जैसे हम पेले करते थे question वैसे ही करना है हमें तो पहले कैसे करते थे question, क्या step करते थे पहले आप पहले balance sheet को खाली करना है यह जो balance sheet नजर आ रहते हैं यहाँपर इन items से भरी हुई इसको one by one खाली करना है हमको ठीक है तो cash in hand को कहां लिखेंगे खाली करके 2 balance BD 750 संडरी assets को कहां लिखेंगे खाली करके realization में 2 sundry assets 69,250 ठीक है तर असेट साइट तो खाली हो गई असेट साइट तो खाली हो गई उसके बाद उसके बाद A's capital और B's capital इने partners capital में लिखेंगे buy balance BD 25,000 और 15,000 उसके बाद संडरी creditors को कहां लिखेंगे realization में by sundry creditors इसके आगे आदमी आदमी का मिखेंगे क्या outside liability ठीक है यहां तक clear होगे सबको और आखरी आइटम एस लोन इसको कहां खाली करेंगे इस लोन अकाउंट में by balance BD दस हजार रुपए तो लो बच्चो पूरी balance sheet अपनी खाली होगे है ने आप ने तो cutting नी कर दी कर दी आपको थोड़ी ने आपको तो solution है वो तो मैं समझाने के लिए कर रहा था यह आपने तो नहीं काट दिया चलो तो यहां तक अब मुझे बताओ किसी को कोई डाउट चलो अब नीचे क्या-क्या लिख़ा है पढ़ो आगे the realization expenses खर्चे सारे 300 कहां लिखोगे खर्चा हो गया very good खर्चा हो गया तो आप इधर लिखोगे to cash account अभी bracket में लिख लो 350 जब आप पैसे पे करते हो खर्चा पे करते हो तो यहीं पे लिखते हो to cash account फिर उसके बाद पढ़ो क्या-क्या दे रख़ा है stock बेचा 20,000 का debtors बेचे 25,000 के very good तो buy cash account और अभी bracket में लिख लो 20,000 plus 25,000 ठीक है कोई दिक्कत पर रिशानी तो नहीं फिर आगे पढ़ो we took a machine at the agreed valuation of 7,000 बी ने machine take over कर ली तो कहां लिखोगे buy B's capital account asset take over कर ली है न बी ने तो अगर बी ऐसे टेक ओवर कर लेगा तो आप लिखोगे buy B's capital account और इसकी cross posting कहां post करोगे capital account में debit side पर to realization account 7,500 तो बी ने machine take over कर ली 7,500 ठीक ही clear? उसके बाद आगे पढ़ो other fixed assets realized 20,000 दूसरे assets 20,000 के बेच दिए तो assets बेच दिए तो कहां लिखोगे? buy cash account में ही 20,000 को जोड़ लो तो बस सवाल तो खतम तो कितना पैसा आया आपके पास? 65,000 और इसको कहां और लिखोगे? cash account के debit side में to realization account कितना पैसा आया? 65,000 आया? ठीक है? clear होगे जी? यहां तक कोई doubt तो नहीं है किसी को? फिर उसके बाद बस total कर दूँ गया? या कोई आपके दर्वाजे पर खड़ा है वेक्ती? creditors खड़े हैं आपके दर्वाजे पर सब को नजर आ गया? तो आपको कितने रुपए उन्हें पे करना पड़ेगा? 20,000 तो आपको अपने आप 20,000 रुपए इधर पे करना पड़ेगा तो 20,000 creditor को पे कर दो ठीक है sir? तो total कितना रुपए पे होगे आपका? 20,350 और इसको कहां लिखोगे? इसको cash account में by realization account तो पैसा गया 20,350 रुपए गए तो credit का total मैं कर रहा हूँ debit का आप करो credit का मेरा तो आ रहा है 92,500 हाँ और आपका debit का कितना रहा है? 89,600 तो minus करो तो क्या बच रहा है balance? 2900 2900 इदर बच रहा है तो 2900 को क्या बोलेंगे हम? profit तो इसे A और B के ratio में बाट दो equal है? तो 1450 और 1450 पार्टनर्स क्यापिटल अकाउंट में by realization अकाउंट 1450 और 1450 फिर A का टोटल बताओ 26450 और B का टोटल 16450 तो A का टोटल 26450 और B का टोटल 16450 तो बताओ A का क्या balance बचा? A का balance बचा? 26450 और B का बताओ 8950 तो A का balance बचा? B का balance बचा? तो क्या बोलेंगे इसको 2 2 cash account मतलब दोनों व्यक्ति अपने अपने घर ये पैसा लेकर चले गए तो इन दोनों को कहा लिखोगे? cash account में by A's capital account 26450 by B's capital account 8950 ठीक है यहाँ तर clear हो गया फिर loan account भी total कर लो 10,000 10,000 तो क्या लिखेंगे इदर? 2 cash account तो 10,000 रुपए आपने A के loan के भी pay कर दिये तो 2 cash account 10,000 तो इसको कहां लिखोगे? by A's loan account 10,000 अब cash account का total कर लो debit का मैं कर रहा हूँ अब credit का आपको करना है credit का बताओ 65,750 तो बस तो अब बताओ बच्चों की कोई दिक्कत परिशानी वाली बात तो नहीं है क्लियर होगे वाला दूस्टे? अच्छा अब तो एक question और करेंगे आप और में साथ साथ तो करके देखते हैं हम एक और 46 इसके नीचों वाली करते हैं अच्छा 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 इन पार्टनर्शिप शेरिंग प्रॉफिट्स इन रेशियो अफ थी इस तू वन यह एग्री तू डिजॉल्व दा फॉर्म अच्छा अच्छ अफ दो हजार अफ दा फॉर्म रियलाइज एक लाग दस हजार इसका बच्छों इस लाइन का हिंदी में मतलब समझा देता हूँ इसका मतलब है कि जो हमारे एसेट्स है अधर देन कैश ऑफ 2,000 मतलब 2,000 के कैश को छोड़कर उसको छोड़कर जो हमारे पचे हुए एसेट्स है वो रियलाइज हुए मतलब वो हमने बेच दिये कितने रुपह में बेच दिये एक लाग दस हजार रुपह में बेच दिये उसके बाद PNL अकाउंट 8,000 और उसके भी ब्रैकिट में दिये डेविट बैलंस ये कैश पर है इसको क्या बोलते है हमारी भाषा में डेविट बैलंस को हमारी भाषा में क्या बोलते है वो क्या चॉकलेट नहीं कूडा ये फिक्टीशिस ऐसेट है कूडा ऐसेट PNL डेविट फिर उसके दे रखा है रियलाइजेशन एक्सपेंसे एक हजार खर्चे हैं एक हजार यू आरेक्वारेट टू क्लोज दा बुक्स ओव दा फॉर्ब तो पहले पहले क्या बनाना पड़ेगा बोलो क्या बनाना पड़ेगा Memorandum Balance Sheet चालो तो बनाओ पहला ढाचा पहले बनाना पड़ेगा Memorandum Balance Sheet उसके बाद दूसरा ढहाचा क्या बनाओगे दूसरा ढहाचा आपको बिनाना पड़ेगा realization account उसके बाद दूसरा ढहाचा क्या बनाना पड़ेगा पार्टनर्स कैपिटल अकांग तो बनाओ विच्चो बनाओ कौन कौन है पार्टनर के नाम बताओ एके और चौथा ढहाचा क्या बनाओगे चौथा ढहाचा क्या तो पहले ये बना लो जी तो जब बन जाए नाचे तो मुझे बता देना से तो शुरू करवा देंगे आपको जब धाचे बन जाए तो मुझे बता देना फिर आपको शुरू करवा देंगे बन गे ढहाचे चार ऩाचे बनगे हैं जल्द्र इल्दी बनाओ हा चोथा है कैस सब्सक्राइक क्याक्त तो पर्म की बुक् शक्लोस करने के लिए वो भी बनाना पड़ेगा रियलाइजेशन अकाउंट और काउटर कंश अगल तो अब ध्यान से बिल्कुल एलर्ट होकर बदाओ सबसे पहली इंफॉर्मेशन आपको क्या दे रखी है कैश कितने रुपए कैश 2000 तो लिखो एसेट साइट पर कैश उसके बाद क्या heading दे रखी है the liabilities and other particulars on that date तो क्या के info दे रखी है आपको creditors तो लिखो liabilities बे creditors 40 फिर उसके बाद आपको दे रखा है अशो कैपिटल एक लाग तो कहां लिखोगे liability अशो कैपिटल एक लाग फिर आपको दे रखा है next पढ़ो किशोर कैपिटल 10,000 debit balance ओ गौड तो किशोर कैपिटल 10,000 debit balance दे रखी है यहां लिख दूँ क्या क्यों कैपिटल तो यही लिखते है हमेशा no sir क्यों क्यों की किशोर कैपिटल आपको कौण सा दे रखा है balance debit balance तो आपको asset में लिखना पढ़ेगा तो इस पे मैं star लगा देता हूँ तो ध्यान रखने है वच्छों किशोर कैपिटल के ब्रैकिट में लिखा है debit तो इसका मतलब होता है asset में लिखना है ठीक है उसके बाद next item दे रखा है profit and loss 8000 और उसके ब्रैकिट में भी debit दे रखा है same तो ये आपको asset में ही लिखना पड़ेगा 8000 क्योंकि debit दे रखा है तो ये कूडा होता है ध्यान रखना this is कूडा हमारी भाशा में बस खतम होगी information तो liability होगा total तो है एक लाग चालेस और फिर से जैसा कि मैंने कहा था इधर ही बचेगा balance तो इधर कितना balance बच रहा है 99 परसेंट चांस होता है इधर में तो कितना बचेगा 1,20,000 ठीक है सब को clear हो गया कोई दिक्कत परिशानी जो न हाँ या न क्या हाँ परिशानी है तो इसका नाम क्या होता है संड्री एसेट्स समझ आगे memorandum balance sheet बदाना सब बच्चों को तो अब आपको यह समझना है आपको अपने मन में यह सोचने है कि यह सवाल की balance sheet यह दे रखिये और अब हम अपना solution अब शुरू कर रहें आपको ऐसे सोचने हैं कि यह balance sheet given है and now we are starting our question ठीक है जी चलो तो अब इस balance sheet को क्या करना पड़ेगा आपको बोलो ना क्या करने है खाली करना पड़ेगा चलो तो पहले asset side से खाली करते हैं cash को खाली कर दिया कहां लिखो हुए two balance bd 2000 किशोर कैपिटल दस हजार इसको खाली करना है कहां लिखोगे जैरिगो तू बैलन्स bd किशोर के debit side में लिखोगे दस हजार यह समझा आगे सबको कोई दिक्कत परिशानी उसके राद यह pnl कूड़ा कहां लिखोगे खाली करके यह कहां जाता है कूड़ा partners capital में debit side में तो two pnl account 6000 और 2000 थ्री स्टू बन था न दोनों का ratio दे रखा है ठीक है clear तो कूड़ा भी हो गया खाली फिर उसके बाद sundry assets कहां जाएंगे realization के debit में two sundry assets एक लाग बीस तो assets side तो बच्चो खाली हो गए चलो अब liability खाली करते हैं liability में एक तो लिखा है अशोग capital एक लाग इसको कहां खाली करना है partners capital में by balance bd अशोग के capital में एक लाग रुपए यहां तक clear दूसरा खाली करना है creditors चालिस हजार इसको कहां लिखना है realization में by creditors और क्या बनाएंगे आदमी बनाना है मतलब outside liability का symbol तो balance sheet हो गई खाली step one complete अब नीचे information जो भी सवाल की बची हुई है उन्हें परते हैं तो एक तो दे रख है हमने assets बेचे कितने के बेचे assets बताओ assets बेचे कितने के बेचे सवाल में लिखा था other than cash मतलब cash के अलावा cash को थोड़ी न बेचेंगे तो cash के अलावा जो हमने assets बेचे 110 ही लिखेंगे हाँ तो कहां लिखोगे 110 by cash account तो 110,000 के आपने assets बेचे तो आपके पास 110,000 रुपया आ गया तो इसको कहां पे लिखना है cash account में debit side पर to realization account 110,000 पैसा आया ठीक है clear फिर और क्या दिया है question में last point परो realization expenses 1000 रुपय का खर्चा आ गया कहां लिखे होगे to cash account अभी अंदर ही लिख लो bracket में 1000 रुपय का खर्चा ठीक है हाँ तो अब creditors को आपको पे करना पड़ेगा कितने रुपय पे करोगे 40 तो वो भी आपने पे कर दिये तो 1000 रियलाइजेशन का खर्चा 40,000 क्रेडिटर को पे कर दिया सबको समय जा रहा है कोई दिक्कत परिशानी तो नहीं तो कितने रुपय टोटल पे करें आपने 41 अब बताओ इसको कहां दूसरी जगा लिखोगे कैश अकाउंट में बाइ रियलाइजेशन अकाउंट 41,000 पे करती है बस सवाल अब खतम हो चगा है बच्चोप सवाल में कुछ भी नहीं बचा आप टोटल टोटल करना है इदर का टोटल 161 161 में से 150 गया क्या बचा बैलेंस? 11,000 तो इदर बचा क्या बोलोगे? बाइ लॉस अशोक अर किशोर में 3-1 में बाटो क्यों पॉइंट में क्यों आएगा? पॉइंट में नहीं आएगा 8250 और 2750 ये आ रहेगा तो अशोक का आएगा 8250 और किशोर का आएगा 2750 ठीक है? क्लेर होगी कहानी? कोई दिक्कर परिशानी तो नहीं है? अब इस लॉस को कहा लिखोगे जी? तू रियलाइजेशन अकाउंट ये आ गया लॉस इधर 8250 और 2750 चालो तो अशोक का टोटल है एक लाग तो वन लाग में से ये माइनस करो दोनों क्या बचा बालेंस? 85750 तो टो कैश अकाउंट तो ये तो इतने रुपए घर लेकर चला जाएगा 85750 ठीक है? और के का टोटल इधर का कितना आ रहा है? 14750 14750 तो के का बैलन्स भी बच रहा है इधर 14750 तो के अपने घर से कितने रुपए लाएगा? 14750 बाई कैश अकाउंट ठीक है? क्लियर? आईए अब कैश अकाउंट में डाल लेते हैं इसको तो टू केश क्यापिटल अकाउंट किशोर अपने घर से लाया 14750 और बाई एस क्यापिटल अकाउंट ए अपने घर ले गया 85750 दोनों साइट का टोटल बताईए 126750 और इधर का भी 126750 ठीक है समझाए अब कुछ कुछ कानी के क्या हो रहा है चलो सर एक और करवाओ कोई तो एक पहले अब आपको दूख करने के लिए अब एक आपको दे सकता हूँ तो अब आप करके देखो बच्चों अपने आप 52 अब आप